कृपया करके ये वीडियो पूरा देखें, जिससे आपको पता चले कि केंद्रीय कृषि विकास संस्था जैसी फ्रॉड वेबसाइट कैसी बनाई गई, क्यों स्टार्टिंग में लोग इसको उजागर नहीं कर पाए। ये वीडियो को पूरा देखिए, मैंने विथ प्रूफ इसको एक्सपोज किया है। Hello, welcome you all on Helpingeverylifeonplanet YouTube channel. मैं अंकुर राय आप सबका स्वागत करता हूँ अपने इस चैनल पर। हमने कल एक वीडियो में बात करी हुई थी केंद्रीय कृषि विकास संस्था के बारे में, जो vacancy fraud निकली है, उसी से रिलेटेड ये वीडियो है। इसमें with proof with fact check कि वो vacancy fraud थी, लोगों को अभी भी बिलीव नहीं हो रहा है। और ये बिलीव इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि काफ़ी फेमस यूट्यूब चैनल ने, काफ़ी सारे ऐसे फेमस यूट्यूब चैनल्स थे जिन्होंने इस vacancy का प्रमोशन किया था और मेरी नॉलेज में ये vacancy नहीं आई थी। मैं टोटली एक मंथ या दो मंथ के लिए अभी ऑफ चल रहा था यूट्यूब से, तो मुझे रिसेंटली अभी पता चला था। Then मैंने कल ही इसका वीडियो बनाया। और काफ़ी सारे लोगों के सवाल ये थे कि सर ये vacancy fraud कैसे हो सकती है, जबकि ये बहुत लीडिंग न्यूज़पेपर में आया था, काफ़ी सारे लीडिंग जॉब पोर्टल्स में आया था और भी जगह पे पब्लिश हुआ था। इवन ये नेशनल कैरियर सर्विस सर्विसेज की वेबसाइट पे भी आया था। तो मैं आप, आप सबके जवाब एक एक करके इस वीडियो में विथ प्रूफ के साथ दूंगा कि कैसे एक फ़ेक वेबसाइट को पहचानने में बड़े से बड़े यूट्यूबर और बड़े से बड़े संस्था वाले फेल रहे। मैंने ये जानकारी ऑलरेडी मेरे एक वीडियो में पहले दी थी कि फ़ेक वेबसाइट को कैसे पहचानना है। उस उस वीडियो का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और आई बटन पे भी आपको दे दूंगा, तो आप वहां जाके देख सकते हैं। हाँ, साउंड थोड़ा स्लो होगा उसमें क्योंकि मेरा माइक का प्रॉब्लम चल रहा था, तो ईयरफोन लगा के देख लेना यार, बट वो वीडियो देख लेना कि फ़ेक वेबसाइट कैसी होती है। मैंने यहाँ पे कुछ बीस, बीस वीडियो बनाए हुए हैं और सारे के सारे फेक वेबसाइट पे ऊपर बनाए हुए हैं विथ प्रूफ। उसके कमेंट बॉक्स में आप पढ़ सकते हैं कि वो वेबसाइट फ्रॉड निकली है। मैंने पहले ही प्रूफ दे दिया था उसका रिज़ल्ट आने के पहले ही।
इस बार ये हुआ कि मैं दो महीने से ऑफ चल रहा था, इस वजह से मेरे ये कोई भी इन्फॉर्मेशन मुझे नहीं मिली। तो चलिए बिना देरी करे शुरू करते हैं और बताते हैं आपको कि ये वेबसाइट स्टार्टिंग से ही आपको पता चल जाएगी कि ये फ्रॉड थी। मैं एक एक करके कंपेयर करूँगा। हाँ, और कुछ लोगों के दिमाग में ये भी कंफ्यूजन है कि ये वेबसाइट, एक और जो वेबसाइट है केंद्र केंद्रीय कृषि विकास संस्था के नाम से जो एक दूसरी वेबसाइट चलाई जा रही है जिसका नाम U P A G D I dot com है। भाइयों, ये vacancy भी फेक है, ठीक है। प्रूफ देता हूँ एक एक करके। तो पहला प्रूफ जो इसकी साइट है, तो आप साइट पे चले जाइए, ठीक। साइट पे जाके आपको कहीं से भी ये गवर्नमेंट की वेबसाइट लग रही है? नहीं। गवर्नमेंट की वेबसाइट में होता है क्या, dot G O V dot in होता है, ये मैं आपको बता देता हूँ। और krishi vikash sanstha, यहाँ पे कहीं पे भी इस संस्था का रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होगा उसका रजिस्ट्रेशन नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर वहाँ पर मेंशन होता है वेबसाइट में। एग्जाम्पल के तौर पे आप कोई भी गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन जो होगी उसका देख सकते हैं, ठीक है। और फिर आप ये इनके फॉर्म पे तो मैं बाद में बात करूँगा, इनके जो भर्ती फॉर्म थे और जो इन्होंने सिलेबस निकाला हुआ था, ठीक है, वो टोटली फ्रॉड चीज़ें थी। आपको सिलेबस देख के ही समझ में आ जाने चाहिए। कोई दस क्वेश्चन पूछेगा आपको पैंतालीस हज़ार, पचास हज़ार, तीस हज़ार की नौकरी देने के लिए। और गवर्नमेंट का होता, गवर्नमेंट की साइड होते पे स्केल होते, उसके बेसिस पे होता। लोग इतनी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों को क्या दिमाग में इतना नहीं आया कि पे स्केल होगा, मतलब पेमेंट भी होता है ना कि चार हज़ार दो सौ से लेके इतना, संतावन सौ, चौंसठ सौ, कुछ तो पेमेंट होता, नौ हज़ार चार सौ। मतलब लोग एसएससी, यूपीएससी इतनी तैयारी कर रहे हैं और उन्हें ये भी नहीं पता है कि फ़ेक वेबसाइट और फेक जॉब में क्या होगा, ठीक है। और चलिए, इसका फर्स्ट प्रूफ ये है कि वेबसाइट गवर्नमेंट की तो नहीं थी, dot G O V dot in होता, ठीक है। दूसरी चीज़ इनकी, जब आप एकदम नीचे जाएंगे, ये आप ये लोगो देख के समझ सकते हैं कि आपको ये लग रहा है कि ये गवर्नमेंट की है, और इनका ये जो लोगो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, ये ये इन्होंने दे दिया, इसका मतलब ये नहीं है कि गवर्नमेंट की साइट है, कोई भी डाल सकता है, एक वेबसाइट बनाने वाला आराम से कर देगा। और जब आपको ये पता चलेगा कि ये सिर्फ एक इमेज है, अगर कोई भी आप गवर्नमेंट की साइट खोलेंगे तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो उस वेबसाइट पे जा सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप एसएससी की वेबसाइट अगर खोलते हैं तो ये देखिए S S C dot N I C dot in, government की साइट पहचानने का तरीका है। एन आई सी डॉट इन आएगा, dot G O V dot in आएगा, ठीक है। और जो भी यहाँ पे जैसे ये है, अब यहाँ पे आप पोर्टल पे जा सकेंगे, ठीक है। अब जैसे ये आ रहा है India dot G O V dot in, make in India, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वही साइट उसमें ओपन होगी। ये केवल क्लिक वाली चीज़ें नहीं होती हैं, ये देखिए आप इस पर क्लिक करते रहिए, ये ओपन ही नहीं होगा, कोई डिटेल पे फोकस नहीं करता है, मेन प्रॉब्लम ये है, ठीक है। और एक और चीज़, जब आपको कोई भी vacancy निकलती है उसका एक ऑफिशियली, अगर वो केंद्र की है, केंद्र मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी है, आपको समझ में आता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी है, जैसे रेलवे की होती है, एसएससी की एग्ज़ाम, एसएससी की नौकरियाँ होती हैं, तो उसमें पे स्केल होता है। ये क्या क्या था इनका, पैंतालीस हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये, बत्तीस हज़ार, सोलह हज़ार छः सौ, पे स्केल नाम की कोई चीज़ होती है? और दस क्वेश्चन पूछेंगे और आपको जॉब दे देंगे। उसके बाद आता है आपको ये इनका vacancy का नंबर, ठीक है। अब ये देखिए इसमें भी खेल, केंद्रीय कृषि विकास संस्था, तो केंद्रीय का के ले लिया, कृषि का क्र ले दिया, विकास का वी ले लिया, संस्था का सा ले लिया, ये इनका vacancy नंबर बन गया के क्र वी सा। सिंपल है समझने के लिए। काश उस समय मेरे हाथ ये लगा होता और मैं काश उस समय यूट्यूब पे अवेलेबल होता है, तो ये आपको इन्फॉर्मेशन मैं पहले ही दे चुका होता। सेकंड, चलिए अब यहाँ तक देख लिया। और अब अब लोगों को लग रहा है कि मैंने जो दूसरी साइड बताई थी वो गलत है, ये वो दूसरी साइड। अब इसका एक नंबर है, आप यहाँ पे जब कॉन्टैक्ट अस पे जाएंगे, कॉन्टैक्ट अस पे जाइए, ये आपको जो नंबर दिख रहे हैं triple eight seven one two one four nine four, triple eight seven one two nine two one four nine five, ये किस वेबसाइट पे दिए गए हैं? ये वाली पे। अब मैं आपको वापस लेके जा रहा हूँ ये वाली वेबसाइट पे ऊपर नंबर देखिए triple eight seven one two one four nine three. देखिए कोई भी जब फ्रॉड करता है ना, वो सीरीज़ से कम से कम चालीस पचास नंबर लेता है। तो ये triple eight seven one two one four nine three next दो नंबर आपके उस वेबसाइट पे डले हुए हैं, जो कि ये वेबसाइट है triple eight seven one two two one four nine four और फोर नाइन फाइव, और इनका एक और नंबर इसमें ऊपर दिया हुआ है triple eight seven one two one five double zero. Okay, ये यूपी से स्टार्ट है तो, तो ये ऑलरेडी यूपी में कुछ ना कुछ कांड कर चुके होंगे। इसका भी मैं आपको प्रूफ दे देता हूँ, ठीक है। जब ये फ्रॉड एक्सपोज हुआ तो कुछ लोगों को तो बिलीव नहीं हुआ। चलिए ये, ये इमेज को ज़रा दिमाग में लाइए और वापस इस वेबसाइट पे जाते हैं। इस वेबसाइट पे वापस आने पे जब आप नीचे जाएंगे, ये, ये इमेज देख रहे हैं, जी ये इमेज देखेंगे तो यहाँ पे भी वही इमेज है जो कि पुलिस वालों ने जहाँ पर रेड मारी है, एग्जैक्टली सेम जगह, ठीक है। वही लोगो, यही, यही लोगो है, autonomous body undertaken by Government of India as central agency. <laughs> तो ये अच्छा मजाक था जो कि हर कोई कॉमनली अगर कोई दिमाग लगाता तो समझ जाता। यहाँ पे कुछ रजिस्ट्रेशन नंबर होता, आईओएसओ नंबर होता, ठीक है। एसोसिएट सेंट्रल हेडक्वार्टर बना डाला एक घर को किराए पे लेके, ठीक है। चलिए आपको नेक्स्ट प्रूफ दे देते हैं कि इनको तो सेक्टर 31 से गिरफ्तार किया गया, जो इनका यहाँ पे एड्रेस दिया गया था। अब ये जो यूपी CAGDI वाले लोग हैं ये भी सेम है, कोई डिफरेंट तो है नहीं, और यही लोग गिरफ्तार हुए हैं जाके। इसका प्रूफ आपको इसमें ही दिया हुआ है। हाँ, तो एसीपी क्राइम, क्राइम ने बताया कि शुरुआती पूछताछ में आरोपी ने खुलासा किया कि इससे पहले वह लखनऊ में भी इस तरीके के फर्जीवाड़ा और ठगी को वारदात को अंजाम दे चुका है। ये आपने पढ़ लिया, लखनऊ में भी इस तरीके की फर्जीवाड़ा और ठगी को वारदात को अंजाम दे चुका है। ये वही आरोपी है जो अभी हरियाणा से Gurugram से पकड़ाया गया सेक्टर 31 से, और यही एड्रेस आप लखनऊ का यहाँ पे इस वेबसाइट पे देख सकते हैं। तो शायद तक मैंने इनफ प्रूफ दे दिया इस बात पे कि ये दोनों वेबसाइट का। चलिए इस पे एक चीज़ का और प्रूफ दे देता हूँ कि दोनों एक इंग्लिश में चल रही थी, एक हिंदी में चल रही थी, ठीक है। क्या ये दोनों वेबसाइट एक हिंदी में चल रही थी और एक इंग्लिश में चल रही थी।
ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों वेबसाइट जो थी सेम थी, एक ऑलरेडी इस टाइप की वेबसाइट चल रही थी जो कि एक इंग्लिश में थी और एक ये जो आपकी CAGDI वाली है, CAGDI वाली, ये हिंदी में चल रही थी। ठीक, सेम ग्रोह है, सेम सेम लोग हैं जो कि ये चला रहे थे। चलिए इस चीज़ का भी प्रूफ दे देते हैं कि दोनों वेबसाइट सेम लोग चला रहे थे। नंबर से दे दिया, एड्रेस से दे दिया, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन से दे दिया, अब इनके वेबसाइट के कंपैरिजन से दे देते हैं। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, गेहूं और इसके उत्पाद, दालें एवं उसके उत्पाद, तेल के बीज, इसके अन्य उत्पाद, ऑर्गेनिक कृषि के तौर के तरीके तौर तरीके। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखना इंग्लिश में weeds and its products, pulses and its product, oil seed and its product, organic farming method. कहीं पे भी आपको 19-20 में भी कहीं फ़र्क दिख जाए तो बता दो, सिर्फ भाषा का फ़र्क है, लैंग्वेज का अंतर है। देख लीजिए, ये आठ चीज़ें इन्होंने मेंशन करी, वही आठ चीज़ उन्होंने मेंशन करी। देखिए यही लोगो इन्होंने इस्तेमाल किया है, वही लोगो इन्होंने भी इस्तेमाल किया है, कोई डिफरेंस नहीं है। ठीक है, या यूँ बोली जाए कि ये जो UPAGDI वाले हैं, इन्होंने पहले ही ये वेबसाइट बना चुके थे और ये फ्रॉड को ये फ्रॉड कर चुके थे, जैसे कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन में पता चला है। ठीक है, आपको भला ही ये जागरण जोश वालों ने बताया हो, भला ही आपको टेस्टबुक डॉट कॉम वालों ने बताया, भला ही आपको अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन वालों ने बताया हो, भला ही बड़े से बड़े यूट्यूब चैनल ने बताया हो, मगर किसी ने ये नहीं बताया कि ये फेक वेबसाइट है। क्यों? क्योंकि सब लाइक्स एंड फॉलोअर्स के पीछे भाग रहे थे। मैं नौ महीने से इस चैनल पे लगा हुआ हूँ और नौ महीने में मात्र बीस वीडियो बनाया हूँ। मैंने लाइक्स फॉलोअर्स के लिए वीडियो नहीं बनाता हूँ, लोगों की help हो इसके लिए वीडियो बनाया है और इतनी चीज़ें एक्सपोज कर चुकी हैं क्योंकि ये स्टार्टिंग में मुझे पता चल जाती है। शायद इस बार मेरी कुछ गलती रह गई होगी या मेरे पर्सनल रीज़न से मैं जो बाहर था, कोई भी सोशल मीडिया यूज़ नहीं कर रहा था, सिर्फ इसलिए हो सकता है ऐसा। और नेक्स्ट क्या था आपका, ये जो इन्होंने फेसबुक पे भी ये बनाया हुआ था, इनका पेज था, तो इसके पेज में भी आपको जब पता चलेगा, जब इन्होंने न्यूज़पेपर में भी एडवर्टाइजमेंट दिया था, तो जस्ट उसके ऊपर एक कृषि विज्ञान केंद्र का, जो कि गवर्नमेंट का ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, उसका एडवर्टाइजमेंट के जस्ट नीचे इनका छपा था, ठीक। यार इससे पहले भी काफ़ी वीडियोस में मैंने बताया हुआ था, खैर आप लोग नहीं देखे होंगे क्योंकि न्यू लोगों तक ये वीडियो जाएगा, तो मैंने काफ़ी मेरे वीडियोस में पहले बताया हुआ हूँ कि ये ऐसे प्रिंट मीडिया में ईज़िली आप किसी भी टाइप का विज्ञापन दे सकते हो, कोई तहकीकात नहीं होती, उन्हें छापना है, पैसे मिलते हैं। ये देखिए, केंद्रीय कृषि विकास संस्था, इन्होंने बोला कि ये भारत सरकार का एसोसिएट पार्टनर है, ठीक है, और इसका हेड ऑफिस यहाँ यहाँ है। इन्होंने ये बताया, ये vacancy नंबर वगैरह दुनिया भर का दे दिया, यहाँ डेट दे दी छब्बीस दो दो हज़ार बीस, लास्ट डेट इन्होंने भी कुछ इकतीस मार्च रखी थी, जो कि अभी तक बढ़ा के मई तक कर दिया था, जून तक। Then आपको ये बता दें, ये ये जो है इन्होंने इतनी vacancy निकाली थी, कुल मिला के इक्कीस सौ सड़सठ vacancy थी, टू वन सिक्स सेवन। और जब आप लास्ट में यहाँ पे गौर करेंगे तो निर्देशक लिखा है, केंद्रीय कृषि विकास संस्था लिखा है। थोड़ा ही थोड़ा ही किसी ने दिमाग लगाया होता तो यहाँ ऊपर पढ़ लेते, doctor P K Gupta head Krishi Vigyan Kendra. अब ये गवर्नमेंट का था ऊपर वाला एडवर्टाइजमेंट और ये fraud का था, तो इन्होंने अपना नाम ही नहीं लिखा। और यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट दिया है केंद्रीय कृषि विकास संस्था के नाम पे और वेबसाइट चला रहे हैं CAGDI के नाम से। आप समझ सकते हैं कि fraud का लेवल क्या था, ठीक। मेहनत बहुत करी इन्होंने, मगर हर जगह पे अगर कोई समझना चाहता तो हर जगह पे यहाँ पे आप इन्हें पकड़ सकते थे। और यहाँ पे लिखते हैं शून्य भ्रष्टाचार आधारित नीति। सबसे बड़े भ्रष्टाचारी खुद बोल रहे हैं कि उनकी शून्य भ्रष्टाचार आधारित नीति है। अच्छा मजाक है यूथ के साथ, बेरोजगार युवाओं के साथ, और आपके इमोशन के साथ, आपके पैसों के साथ, और आपका जो दो महीने में आपने जो टाइम दिया होगा इस फेक vacancy के लिए, तो आप वो वापस तो नहीं लेके आ पाओगे। तो सोच समझ के आप कभी भी और एक्ट किया करो, और ऐसी वैकेंसीज़ के चक्कर में मत भागो जहाँ पे इजी मनी मिलती है। इजी मनी नेवर एग्जिस्ट, ठीक है। आसानी से पैसा आपको कभी नहीं मिलेगा, मेहनत करके ही मिलेगा, ठीक है। और मैं जैसा हमेशा कहता हूँ, जॉब से पैसा मिलता है, पैसा देकर जॉब नहीं मिलेगी, तो आप समझ सकते हैं। इन्होंने खैर फीस वगैरह नहीं मांगी थी, या स्टार्टिंग में मांगी थी, उसके बाद चेंज कर दिया था। कुछ लोगों ने चौदह सौ साठ रुपये दिए हैं और कुछ लोगों ने दिए ही नहीं हैं। तो अच्छा हुआ कि मास जो था, मतलब बहुत सारे पब्लिक जो थी उन्होंने पैसे नहीं दिए हैं, तो ठीक है, अच्छा हुआ पकड़ाए गए, गिरफ्तारी हुई और कृषि मंत्रालय द्वारा इनकी शिकायत हुई थी तो पकड़ाए गए। मैंने तो बहुत शिकायत करी है ये ग्रामीण उपभोक्ता विकास के नाम से, शिक्षा मिशन विकास के नाम से। एक चीज़ बता दूं आपको, बार बार बोल रहा हूँ, ये विकास संस्था नाम से जो भी vacancy चलाई जा रही है वो फ्रॉड है। सर्व शिक्षा अभियान के नाम से vacancy चलाई जा रही थी, फ्रॉड है, ठीक है। समग्र शिक्षा के नाम से चलाई जा रही थी, फ्रॉड है। शिक्षा मिशन के नाम से चलाई जा रही थी, फ्रॉड है। ग्रामीण उपभोक्ता विकास परियोजना के नाम से चलाई जा रही थी, फ्रॉड है, ठीक है। कुछ तो यूट्यूब के चैनल ऐसे हैं जो कि सिर्फ दिन और रात सिर्फ फ्रॉड vacancy ही चलाते रहते हैं और लोग जा जा के उनसे पूछते रहते हैं, अपना टाइम वेस्ट करते हैं, पैसा वेस्ट करते हैं, माँ बाप के मेहनत की कमाई वेस्ट कर देते हैं वहाँ जाके, उन्हें एक परसेंट भी रियलाइजेशन नहीं होता है। यार ऐसी वैकेंसीज़ पे अपना टाइम वेस्ट मत करो, मेहनत करो, कहीं ना कहीं पहुँच पाओगे अपनी मेहनत के दम पे। ऐसे फालतू में पैसे दे दे के कब तक अपने माँ बाप का दिल दुखाओगे और कहो तो उन लोगों को आप बताते भी नहीं होगे, है ना। इसलिए मेहनत करो और अपना टाइम वेस्ट इस तरीके की जॉब के लिए बिल्कुल मत किया किया करा करो। केंद्रीय विकास संस्था पता नहीं क्या क्या। और आपको कभी भी लगे कि कोई भी वेबसाइट या कोई भी जॉब आपको फेक लग रही है, कुछ भी लग रहा है, तो मेरा कमेंट बॉक्स ओपन है, ईमेल एड्रेस आपको बताया हुआ है, अबाउट सेक्शन पे जाके आप हमेशा चैनल के मेरा ईमेल एड्रेस देख सकते हैं। यहाँ पे जब जाएंगे तो यहाँ पे ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, आप मुझे ईमेल कर दो, मैं आपको रिस्पॉन्स कर दूँगा। कुछ दिनों आने वाले टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा नेक्स्ट नेक्स्ट मंथ तक मैं एक नया एक व्हाट्सअप नंबर दूंगा, तो आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इजी पड़ेगा आपको। और मैं यही उम्मीद लगाऊंगा कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। कहीं से दिमाग में कुछ भी आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स ओपन है, पूछ सकते हैं। ये नेशनल करियर सर्विस तक में ये vacancy आई हुई थी, तो फ्रॉड का लेवल तो बहुत हाई था, मैं मानता हूँ। और एक चीज़ बता दूं कि नेशनल कैरियर सर्विस में ऐसे पहले भी फ्रॉड उजागर हो चुके हैं, तो उनको भी इसी तरीके से गिरफ्तार किया गया था। और बहुत ज़्यादा चांसेस यही है कि इनका जो डिकोड किया होगा इन लोगों के कि ये फ्रॉड है, ये नेशनल कैरियर सर्विसेज के थ्रू ही डिकोड हुए होंगे, ठीक है। और आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। काफ़ी लेंदी हो गया होगा वीडियो, मानता हूँ, मगर पूरा देखा होगा आपने तो ही बेटर है। और ये वीडियो को आप पूरा देखें जिससे आपको एक एक नॉलेज एंड तक पता चले। तो एक अच्छा काम हुआ है, पुलिस वालों ने इन्हें पकड़ा, लेके गए। एक एक्सपोज, एक जॉब रैकेट, एक फेक वेबसाइट का जंजाल एक्सपोज हुआ है, एक डार्क वेब एक्सपोज हुई है, जो कि मैं लगातार पिछले नौ महीने से कोशिश कर रहा था एक ऐसे फेक वेबसाइट्स को बंद करवाने के लिए, ठीक है। तो चलिए ठीक है, ये मेरे थ्रू तो बंद नहीं हुई है, बट जिसके भी थ्रू बंद हुई है उन सबको बहुत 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 थैंकफुल। और जिनकी जॉब नहीं लगी यार, देखिए रिग्रेट मत करिए, मेहनत करिए, ईजी मनी के पीछे मत भागिए। और इसी इसी वर्ड्स के साथ मैं इस वीडियो को अंत करता हूँ। और मैं कोशिश करूँगा ऐसे इंस्पिरेशनल और भी प्रूफ के साथ और भी वीडियो, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके सामने लाता रहूँ। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो आप लाइक ज़रूर करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। देखिए पूरी डिटेल्स है, एक एक चीज़ें किस तरीके से फेक वेबसाइट बनाई गई और कंपेयर करके मैंने इस वीडियो में बताया है, ठीक है। हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मिलेंगे। धन्यवाद।